प्यारे बच्चों, आज हम आपको काइंड्स ऑफ नाउन के बारे में बताएंगे। Kinds of noun, kinds of noun के बारे में बताएंगे। काइंड्स ऑफ नाउन के बारे में बताएंगे। नाउन के प्रकार, संज्ञा के प्रकार का अध्ययन हम यहाँ करेंगे। संज्ञा को हम दो भागों में बांटते हैं, दो भागों में बांटते हैं। पहला है काउंटेबल नाउन, काउंटेबल नाउन, और दूसरा है uncountable noun, uncountable noun, uncountable noun. ऐसी संज्ञाएं जिनको गिना जा सके। संज्ञा के प्रकार में जो पहला है वो काउंटेबल नाउन है, दूसरा क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है। ऐसी संज्ञाएं जिनको काउंट किया जाए, काउंटेबल नाम है, काउंटेबल नाउन है, जिसको गिना जा सके उनको हम काउंटेबल नाउन कहते हैं। दैट कैन बी काउंटेड, जिनको गिना जा सके उनको हम काउंटेबल नाउन कहते हैं। Uncountable noun that can not be counted, ऐसी संज्ञाएं होती हैं जिनको ना गिना जा सके, वो अनकाउंटेबल नाउन होते हैं। गणनीय संज्ञा, इसका मतलब गणनीय संज्ञा, गणनीय संज्ञा, और इस और दूसरे वाले का जो मतलब है वो अगणनीय संज्ञा है, जिसको अनकाउंटेबल नाउन कहते हैं, अगणनीय संज्ञा। अब देखिए, एक गणनीय संज्ञा हो गया, एक अगणनीय हो गया, एक काउंटेबल हो गया, एक अनकाउंटेबल हो गया। अब काउंटेबल नाउन को हम तीन भागों में बांटते हैं, तीन भागों में बांटते हैं। बहुत ध्यान से सुनिएगा। पहला जो भाग है वो है प्रॉपर नाउन, प्रॉपर नाउन। दूसरा जो भाग है वो है कॉमन नाउन। तीसरा जो भाग है वो कलेक्टिव नाउन, वो कलेक्टिव नाउन है। अब देखिए, काउंटेबल नाउन को तीन भागों में बांटा गया। पहला प्रॉपर नाउन, जिसको हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। कौन सा संज्ञा कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा। दूसरे को कॉमन नाउन, जिसको हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। तीसरे को कलेक्टिव नाउन, जिसको हम समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। ऐसी संज्ञाएं हैं जिनको गिना जा सकता है, काउंटेबल नाउन के अंतर्गत आती हैं, इसलिए इनको तीन भाग किए गए इसके, एक प्रॉपर नाउन, एक कॉमन नाउन, एक कलेक्टिव नाउन।
दूसरा जो भाग है वो अनकाउंटेबल नाउन है। ऐसी संज्ञाएं जिनको ना गिना जा सके, तो उस अनकाउंटेबल नाउन के दो भाग हो जाते हैं। एक होता है मटेरियल नाउन, मटेरियल नाउन, और एक होता है abstract noun, abstract noun, T R A C T, A B S, A B S T R A C T, abstract noun. अब इसका मतलब क्या हुआ, जो मटेरियल नाउन हुआ, जो मटेरियल नाउन हुआ उसको कहते हैं द्रव्यवाचक संज्ञा। द्रव्य, द्रव नहीं, द्रव्य, द्रव्यवाचक संज्ञा या पदार्थवाचक संज्ञा, या पदार्थवाचक संज्ञा कहा जाता है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन मीन्स भाववाचक संज्ञा होता है। तो ऐसी संज्ञाएं हैं भाववाचक संज्ञा और मटेरियल, इसको पदार्थवाचक संज्ञा या द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। ये ऐसी संज्ञाएं होती हैं जो अनकाउंटेबल होती हैं, जिनको जिनकी गणना नहीं की जाती है। लेकिन इसको एक तरीके से और बंटवारा किया जाता है, इसको एक तरह से और बांटा जाता है। जैसे एक बांटा जाता है, देखिए ध्यान से सुनिए, concrete noun, concrete noun, concrete noun, और दूसरा abstract noun, abstract noun, abstract noun. Concrete noun में ऐसी संज्ञाएं होती हैं जो मूर्त रूप संज्ञा होती है, मूर्त रूप संज्ञा, और ये होती है अमूर्त, अमूर्त रूप संज्ञा। अब ध्यान दीजिए, अब कंक्रीट नाउन में ऐसे नाउन होते हैं that can be touched, that can be seen, जिसको देखा जा सके, जिसको छुआ जा सके, ऐसी संज्ञाएं कंक्रीट नाउन के अंतर्गत आती हैं। मटेरियल सब्सटेंस होते हैं, ठोस होते हैं, मूर्त रूप होते हैं, लेकिन जो एब्स्ट्रैक्ट नाउन होते हैं इनको ना तो छुआ जा सकता है और ना तो देखा जा सकता है। That can not be seen, that can not be touched, जिनको छुआ नहीं जा, अमूर्त रूप है, इसलिए इनको अमूर्त रूप कहा गया। अब इसके कंक्रीट के चार भाग हो गए, चार भाग। पहला प्रॉपर नाउन, दूसरा कॉमन नाउन, यह लिख के छोड़ दे रहे हैं, नाउन समझ जाइएगा। तीसरा कलेक्टिव नाउन और चौथा मटेरियल नाउन।
मटेरियल नाउन। तो इस कंक्रीट नाउन के चार भाग हुए, एक प्रॉपर नाउन, एक कॉमन नाउन, एक कलेक्टिव नाउन और एक मटेरियल नाउन, जिसको हम व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, समूहवाचक, पदार्थवाचक के नाम से और एब्स्ट्रैक्ट नाउन आपके यही है। तो कुल मिलाकर जो संज्ञा हुई वो कितनी हुई? पांच हुई। एक प्रॉपर नाउन, एक कॉमन नाउन, एक कलेक्टिव नाउन और एक मटेरियल नाउन और एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन। कुल मिलाकर संज्ञा पांच हैं। संज्ञा के जो प्रकार हैं, काइंड्स हैं, वो कितने हैं? पांच हैं। पहला प्रॉपर नाउन, दूसरा कॉमन नाउन, तीसरा कलेक्टिव नाउन, चौथा मटेरियल नाउन और पांचवा एब्स्ट्रैक्ट नाउन। ये पांच आपके हो गए। इतनी बात समझ में आ गई? अब आप चाहे जैसे बंटवारा करिए, चाहे काउंटेबल और अनकाउंटेबल के रूप में बंटवारा करिए। तो काउंटेबल के रूप में बंटवारा करेंगे तो काउंटेबल के तीन भाग हो जाएंगे, प्रॉपर, कॉमन, कलेक्टिव, और अनकाउंटेबल में मटेरियल और एब्स्ट्रैक्ट हो जाएंगे। और कंक्रीट और एब्स्ट्रैक्ट के रूप में बंटवारा करेंगे तो कंक्रीट के चार भाग हो जाएंगे, जिसको प्रॉपर, कॉमन, कलेक्टिव, मटेरियल कहेंगे, और एब्स्ट्रैक्ट आपका ऐसे रहेगा। और अगर किसी रूप में बंटवारा नहीं करना आप चाहते हैं तो आप सीधे लिखिए काइंड्स ऑफ नाउन। नाउन के प्रकार पांच होते हैं। पहला प्रॉपर नाउन, व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा कॉमन नाउन, जातिवाचक संज्ञा, तीसरा कलेक्टिव नाउन, समूहवाचक संज्ञा, चौथा मटेरियल नाउन, पदार्थवाचक संज्ञा या द्रव्यवाचक संज्ञा, और पांचवा एब्स्ट्रैक्ट नाउन, जिसको हम भाववाचक संज्ञा कहते हैं। क्या कहते हैं? भाववाचक संज्ञा कहा जाता है। इतनी बात समझ में आ गई? अब हम टॉपिक वाइज जैसे नाउन के जो प्रकार हैं, प्रॉपर नाउन की चर्चा अलग करेंगे, कॉमन नाउन की चर्चा अलग करेंगे, कलेक्टिव नाउन की चर्चा अलग करेंगे, मटेरियल की अलग करेंगे और एब्स्ट्रैक्ट की अलग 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 चर्चा करने पर आपको जल्द ज़्यादा समझ में आएगा। छोटा छोटा टॉपिक रहेगा, बढ़िया ढंग से समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको प्रॉपर नाउन के बारे में जानकारी देंगे। That's all, to be continue. Thank you.